इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो राजनीतिक दायरे में तहलका मचा रही है। राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पशुपति पारस ने केंद्रीय मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने बताया कि उन्हें एनडीए में नाइंसाफी का सामना करना पड़ा और इसलिए उन्हें तय करना पड़ेगा कि अब वे कहां जाए। इस अहम निर्णय की घोषणाएं प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई, जो कि दिल्ली में मंगलवार को हुई। पशुपति कुमार पारस ने बताया कि उन्होंने बहुत ईमानदारी से एनडीए की सेवा की, लेकिन उनके अनुसार उनकी पार्टी और व्यक्तिगत रूप से उनके साथ नाइंसाफी हुई है। इसके पीछे की वजह यह है कि एनडीए ने बिहार की 40 लोकसभा सीटों के लिए सीट शेयरिंग का बंटवारा किया, जिसमें पशुपति कुमार पारस की पार्टी को कोई सीट नहीं दी गई। इसमें उन्होंने गठबंधन के अंदर इग्नोर करना बताया है। सूत्रों के मुताबिक पशुपति पारस की पार्टी अब राजद के संपर्क में है और संभावना जताई जा रही है कि वे जल्द ही बड़ा ऐलान कर सकते हैं। इसके साथ ही पशुपति पारस ने पहले ही कह दिया था कि वे हर हाल में हाजीपुर सीट से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अब एनडीए में ये सीट चिराग को मिल गई है।